आमादमी पार्टी हरयाना के सीनियर وईस प्रेजिडेट अनुराग धाणडा ने इंदरी हलके के बार गरस्त गाउं का दोरा किया इस मौके उनके साथ आमादमी पार्टी के कहीं पधादिकारी वैकारे करता मुझूद रहे बाड प्रभावित गाउं बयाना में ट्रेक्टर के माध्यम से पहुंचे अनुराग धांडा बाड पीरित लोगों से बाचित करके उनकी पीडा को सुना और ग्रामिनों का आश्वा संदिया कि उनकी पार्टी का हर कार्यकरता उनके बीच में रहकर हर प्रकार की मदद के लि पूरी तरह से नकाम सावित हुई है उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार के जन प्रतिनी दी वेपरशासनिक अधिकारी पार परभावित लोगों के संपर्क में नहीं है और इस बात को लेकर लोगों में रोश का माहौल है सरकार को तुरंत अपने मंत्रियों विधायकों बचा नहीं है कोई मदद पहुचाने का जरिया भी अब देरे देरे खतम हो रहा है तो अब ये मुश्किल समय है और सरकार को आगे बढ़के लोगों की मदद करनी चाहिए आम आदमी पार्टी ने भी अपने सब कारेकरताओं को पूरे अर्याना में ये कहा है जो जैसे जह करीब ग्यारा सो करोड रुपए बिना खर्च किये हुए पड़ाया सरकार के पास यहां भी मुझे पता चला यहां पे भी कारण जो पानी आया गाओं में कम से कम 15-18 गाओं यहां पर भावित है उनमें पानी आने का जो में कारण है वो किनारा यमुना का तूट गया दो ज किनारों को मजबूत करने के लिए काम नहीं किया गया अगर सरकार स्टेटेजिकली कहीं से नुकसान को कम करने के लिए कहीं से अगर उसमें रिसाव या तोड़ती है कहीं से किनारा तो उसके लिए पहले प्रबंद किया जाता है कि गाओं के चारों तरफ आर्टिफिशल ब अज़ाम नहीं था आपदा प्रबंधन का विभाग है सेंकडों करमचारी हैं अधिकारी हैं करोणों रुपए का बजट है लेकिन आपदा के आने से पहले कोई प्रबंध नहीं किया गया और अभी भी ना मंत्री ना विधायक कोई जमीन पे लोगों के दुखदर जानने के लिए भी नहीं पहुंच रहा जन प्रतिनिदी का काम क्या है सबसे पहले आप जनता के बीच में जाके उनका दर्द तो जानो कि वो चाहते कैं तब ही तो उनके समस्या हैं पूरी करोगे यहां भी पूछा तो वही जवाब मिला जिला प्रशासन से कोई अभी तक इस गाउ में आया ही नहीं जब हम आ सकते हैं जब समाज सेवी एंजियो आ सकते हैं जब खाना पहुंचाने के लिए समाज के समर्थ साथी आ सकते हैं तो फिर सरकार के जिला के अधिकारी क्यों नहीं आ सकते इन जगों पे उनको आके गाउं के लोगों से पूछना चाहिए क्या दिक मैं पाल कश्यक की रिपोर्ट की युगमार्वी टेवी